हेलो बच्चों, welcome to Ganitank. बच्चों Result तो बहुत मजेदार आया है, बहुत अच्छा आया है और बहुत सारे बच्चे और भेज रहे हैं Result. हमारे Ganitank के बच्चे 99 प्लस, मेरे ख्याल से 100 से ज्यादा बच्चे होने वाले हैं। हाँ, काउंट कर रहे हैं हम, लोगों के results आ रहे हैं, अच्छा लग रहा है, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस अगेन। अब बात आती है, सर Result आ गया, पता चल गया मार्क्स, स्कोर, परसेंटाइल, आगे क्या होगा? तो बच्चों मैं आपको यहीं पे बता दूं कि Ganitank पे हर चीज आपको टाइम टू टाइम अपडेट होगी, सारी बातें आपको यहां बताई जाएगी। प्रोसेस में आगे क्या होगा, कब कौन सी स्टेप में क्या करना है, बिल्कुल छोटी से छोटी बात बताई जाएगी और गलती आप बिल्कुल मत करना, हर चीज यहां डिटेल में सुनना और फिर अपनी स्टेप्स लेना। और मैं तो कहता हूं मुझे ही नहीं, दो तीन चैनल्स को सुन सकते हो, काफी अच्छे अच्छे लोग यहाँ हैं जो आपको हेल्प कर रहे हैं। और फिर अच्छे से प्रोसेस को समझना, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। छोटी सी गलती से काफ, काफी बार हमने देखा है कि कॉलेजेस में एडमिशन कैंसिल हो जाती है। तो सारी बातें है ना, सारी बातें अच्छे से देखना, ठीक है। चलो तो अब कैप प्रोसेस में पहले दो स्टेप्स, पहले दो स्टेप्स कौन से हैं सर? डॉक्यूमेंट अपलोड और वेरिफिकेशन और रैंक, ये कब होंगे, कैसे होंगे, क्या होंगे, सब जानेंगे आज के इस सेशन में। चलिए शुरू करते हैं। गणपति बाप्पा मोरिया, चला आता शुरू करूया। बच्चों सबसे पहले तो अब यहां पे हमारा Result आ गया, हाँ, अब आएगी बात डॉक्यूमेंट को लेकर। तो आपने अपने डॉक्यूमेंट रेडी रखे हैं क्या? क्या आपके डॉक्यूमेंट्स रेडी है? हाँ यस, ये डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ये डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट है ना, देखिए मैं हट जाता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बस इसमें एक एसईबीसी सर्टिफिकेट है, वो आप ऐड कर लेना, हाँ, जो एसईबीसी वाले मराठा स्टूडेंट्स है उनके लिए। बाकी सारे डॉक्यूमेंट्स किसके लिए, कौन से कैटेगरी के लिए, क्यों, कब लगेंगे, सब मैंने यहाँ दिया हुआ है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये आप रेडी रखिए, ठीक है। यस, तो डॉक्यूमेंट्स रेडी अगर है आपके, तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सर ये डॉक्यूमेंट्स कब अपलोड किए जाएंगे? क्योंकि अगला प्रोसेस यही है कि आपको एप्लीकेशन के स्टेटस में डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना, ठीक है। ये कहां होगा? आपकी जो साइट है C T cell dot O R G है ना, राइट, महा C T dot O R G जो साइट है, उसी में आपको लॉग इन करके रजिस्टर करके सारा काम करना होगा। अगर हम फ्लो चार्ट की तरफ जाए तो देखो आपका स्कोर कार्ड आया। आपका स्कोर कार्ड कब आया था बेटा? सिक्सटीन्थ ऑफ जून को, है ना। कब अपलोड करना पड़ेगा, कितने दिन अभी और है अपलोड करने के लिए, आप देखिएगा, ठीक है। Then next step होता है कि जो भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया है उसमें कोई चेंजेस करने हैं क्या। कुछ लोगों को ओपन से ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट पहले डाला नहीं था, अब मिल गया है तो अब डालना है। किसी को ओबीसी का एनसीएल नहीं मिल रहा है, कुछ और प्रॉब्लम है, हाँ, तो ओबीसी कैटेगरी का कोई डॉक्यूमेंट नहीं मिल रहा है या एससी एसटी की वैलिडिटी नहीं मिल रही, तो आपको ओपन में जाना है। जो भी है ना, ये सारी चीजें आप यहाँ पे कर सकते हो। तो एप्लीकेशन में कुछ चेंजेस और डॉक्यूमेंट अपलोड करना, इसके लिए हमें एक स्लॉट दिया जाता है, एक पूरा सा।
ये दिया जाता है, ठीक है, टाइम पीरियड दिया जाता है। तो दो वीक का टाइम पीरियड होता है, तो ये चालू होगा ट्वेंटी सेवेंथ जून से दस जुलाई तक। यस बच्चों, दो वीक्स का समय। तो सर ट्वेंटी सेवन तक क्या करना है? ट्वेंटी सेवेंथ तक आपको कुछ नहीं करना है, कॉलेजेस के बारे में इंफॉर्मेशन लेनी है, ब्रांच के बारे में इंफॉर्मेशन लेनी है, अपनी कॉलेज लिस्ट बनाना थोड़ा थोड़ा स्टार्ट करना है। लेकिन कैप का प्रोसेस जो होगा, पहली चीज जो कैप की स्टार्ट होगी वो होगी मेरे ख्याल से ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन जून से। और एक पूरा ऐसे टाइम पीरियड मिलता है हमें फोर्टीन डेज का, जिसमें आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हो और साथ-साथ में वही डॉक्यूमेंट को आप वेरीफाई कर सकते हो। यस बच्चों, तो दस ग्यारह जुलाई तक आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर सकते हो। कुछ बच्चे कहेंगे सर मेरा डॉक्यूमेंट रेडी नहीं है, लेकिन आपके पास रिसीट है, आपने अप्लाई किया है, उसके थ्रू भी आप जा सकते हो, ठीक है। तो रिसीट के थ्रू भी आप यहाँ प्रोसेस में एंटर कर सकते हो। बस आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जब आप कॉलेज की एडमिशन लोगे तब आपको चाहिए रहेगा। मतलब यहाँ से तीस पैंतीस दिन हमारे पास आराम से है। यस, इनफैक्ट उससे ज्यादा भी कह सकते हो, लेकिन थर्टी फाइव डेज हमारे पास है, कोई भी डॉक्यूमेंट हमारे हाथ में तब आना चाहिए पक्का, जब हम कॉलेज के एडमिशन लेने जा रहे हैं, ठीक है बच्चों। तो ये बात है कि आपको एक विंडो मिली जाएगी, सत्ताईस जून से दस जुलाई अपलोड कर सकते हैं और सत्ताईस जून से ग्यारह जुलाई तक आप वेरीफाई करना पड़ेगा। जो डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड किए ऑनलाइन पोर्टल पे, वही डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी, वही डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी आपको वेरीफाई करनी होगी बच्चों। अब आप पूछोगे सर कहां वेरीफाई करना है, तो स्क्रूटिनी सेंटर्स होते हैं जो आसपास के कोई कॉलेजेस है, engineering colleges, वो एज स्क्रूटिनी सेंटर्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप अज्यूम करो कि स्वारगेट एरिया में रहते हो पुणे में, तो एक पर्वती में एक कॉलेज है पीवीजी, या और भी कोई आसपास कॉलेज एमएमसीओई है, कोई भी है। अगर आप मुंबई में रह रहे हो, लेटर से बांद्रा में, तो थाडोमल कॉलेज है। तो जो भी आपके आसपास है वो कॉलेज आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो you have to select and select a slot as well कि कौन से स्लॉट में मैं जाऊंगा वेरिफिकेशन के लिए फिजिकल। आपको एक स्लॉट खुद से सिलेक्ट करना पड़ेगा, सिटी और कॉलेज का नाम जो आसपास आपके है, ठीक है। तो वहां आप उस दिन उस स्लॉट में पहुंचोगे और अपने डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करोगे, स्टैंप लेके आओगे। यस बच्चों, बहुत जरूरी है जो आपने अपलोड किए डॉक्यूमेंट्स वो सारे वेरीफाई करना, तभी ये प्रोसेस कंप्लीट होती है यहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की। तो आपको समझ में आ रहा है कहां जाना होगा वेरीफाई करने, आसपास के कॉलेजेस इंजीनियरिंग, राइट, उसे हम स्क्रूटिनी सेंटर्स कहेंगे। आप यहाँ पे ड्रॉप डाउन में देख पाएंगे, आगे जैसे जैसे प्रोसेस आता है आपको ये सब दिखेगा। लास्ट ईयर का मैंने इमेज रखा है, ठीक है। उसके बाद सर तो ये होगी पहली स्टेप, दस जुलाई तक जो है हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ही चलने वाला है। यस, उसके बाद अगली स्टेप आती है, डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो गए, जितने लोगों ने अप्लाई किया है महाराष्ट्र कॉलेजेस के लिए उन लोगों की रैंकिंग आती है, हाँ, स्टेट मेरिट लिस्ट या फिर प्रोविजनल मेरिट लिस्ट हम क्या कहते हैं। यहाँ पे तरह तरह के रैंक मिलते हैं हमें, कैटेगरी रैंक मिलता है, लेडीज अगर है मतलब लड़की अगर है तो लेडीज का कोटे के थ्रू रैंक मिलता है, T F W S, E W S, काफी अलग अलग रैंक मिलते हैं यहाँ पे, ठीक है। इस रैंक के बारे में भी कभी अलग वीडियो में बात करेंगे। तो ये रैंक कब मिलेगा सर? तो जैसे हमें पता है कि हम ग्यारह जुलाई तक वेरीफाई कर सकते हैं।
राइट। 27 से 11 ये विंडो होता है क्योंकि इतने सारे बच्चे हैं, इतने सारे सेंटर्स है, तो हर एक को थोड़ा टाइम दिया जाता है और आखिरी दो तीन दिन में बहुत रश हो जाता है, तो पहले ही कर लेना, ठीक है। तो 11 के बाद दो दिन के बाद प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आएगी वही पोर्टल पे, हाँ, अराउंड फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई। अगर मैं कहूं फोर्टीन्थ जुलाई को हमें हमारा रैंक पता चलेगा कि मेरा स्टेट मेरिट लिस्ट में रैंक क्या है, मेरा कैटेगरी वाइज रैंक क्या है। मैंने जेईई मेंस के स्कोर के थ्रू अप्लाई किया है, तो जेईई मेंस के थ्रू जितने लोगों ने अप्लाई किया होगा महाराष्ट्र कॉलेजेस में, उसमें मेरा रैंक क्या है, राइट। तो ये रैंक प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आपको यहां मिलती है, ठीक है बच्चों। तो फोर्टीन्थ जुलाई मतलब यहां तक हमें कॉलेज लिस्ट डालनी नहीं है। इसके बाद का नेक्स्ट स्टेप होता है कि फाइनल मेरिट लिस्ट और फिर कैप राउंड वन, जहां हमें कॉलेज लिस्ट डालनी होगी और वो अराउंड एटीन्थ ऑफ जुलाई तक आएगा। मतलब आपके पास एक महीने का पूरा पूरा समय है बच्चों कॉलेज लिस्ट बनाने के लिए। आराम से बच्चा बनाइए, अच्छे से बनाइए, बहुत अच्छे से बनाइए, ठीक है। तो क्या आपको पता था एक और चीज कि आपकी जो एडमिशन है वो परसेंटाइल के बेसिस पर नहीं होती, वो इस रैंक के बेसिस पर होती है। आप लोग कट ऑफ देख रहे हो, परसेंटाइल पे ये मिलेगा क्या? एक्चुअली आपको क्वेश्चन होना चाहिए मेरा रैंक क्या आएगा और उस रैंक पे मुझे क्या मिलेगा। This should be your question. क्या बच्चों आपको जानना है परसेंटाइल पे आपका रैंक क्या आएगा? Do you want to know percentile versus rank analysis? If yes, comment करिए। जितने ज्यादा कमेंट रहेंगे मेरा अगला वीडियो इस पर होने वाला है। और हाँ, लाइक भी, अगर मेरे इस वीडियो को 500 लाइक आते हैं तो मैं अगला वीडियो तुरंत डालने वाला हूं। तो बेटा आप लोगों का प्यार मुझे चाहिए और मैं इस प्रोसेस में आखिरी दिन तक हर चीज के बारे में आपको अप टू डेट रखूंगा, वो भी बहुत अच्छे क्लियर कम्युनिकेशन के साथ, क्लियर इंफॉर्मेशन के साथ। चलिए, कोई भी क्वेरी हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप मुझसे पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप के थ्रू कनेक्ट हो सकते हैं। मैं हर किसी को रिप्लाई करता हूं और करूंगा, पर्सनली करता हूं। और आप हमारा ऐप और वेबसाइट देख सकते हैं, वहां काफी काउंसलिंग कोर्सेज भी है, वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री वाला भी है, हाँ, जहां पे हमें सारी पीडीएफ डालते हैं, सारा इंफॉर्मेशन डालते हैं। All the best, thank you and take care.